Hello everyone, this is Priya Mishra and welcome to JR Tutorials. तो कैसे हो गाइस? I hope सभी मजे में होंगे और लेक्चर्स को बढ़िया तरीके से देख रहे होंगे। चलो, सो इससे प्रीवियस वाले लेक्चर में I hope so सभी ने देखा जरूर से होगा और हम कौन से चैप्टर के बारे में स्टडी कर रहे हैं? हम स्टडी कर रहे हैं नाइन्थ टेंथ स्टैंडर्ड ज्योग्राफी का थर्ड चैप्टर, जिसका नाम है Physiography and Drainage. सो इसका मतलब क्या होता है, इसका बेसिक मीनिंग क्या होता है, ये सारी चीजें, ये सारा INTRODUCTION, सारी चीजें इस चैप्टर के बारे में हमें क्या-क्या पढ़ना है, कौन-कौन से टॉपिक को हमें स्टडी करना है, ये सारी चीजें हमने कंप्लीट कर लिया है इन प्रीवियस लेक्चर। सो अगर आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो जरूर से जाके जल्दी से देख लेना। ओके, चलो, सो आज के लेक्चर में हमने आगे का जो भी हमने दो टॉपिक कंप्लीट किया था पिछले लेक्चर में, उसके आगे का हमें नेक्स्ट टॉपिक कंप्लीट करना है। ओके, सो हमने हिमालयाज को कंप्लीट किया हुआ था। हिमालयाज कहाँ से कहाँ तक है मैंने आप लोगों को डायग्राम की हेल्प से बताया हुआ था। हमने मैप आप लोगों के लिए मैप बनाया हुआ है और उसकी वजह से मैंने आप लोगों को उसकी हेल्प से मैंने आप लोगों को समझाया हुआ था। ठीक है, सो हिमालयाज हमारा वहां पे कंप्लीट हो गया। उसके आगे सेकंड क्या है हमारा नॉर्थ इंडियन प्लेन्स। ठीक है, सो नॉर्थ इंडियन प्लेन भी अगेन हमने उसी लेक्चर में मींस की फर्स्ट लेक्चर में कंप्लीट कर लिया था। कहाँ पे था नॉर्थ इंडियन प्लेन वो भी मैंने आप लोगों को बताया हुआ था। ठीक है, अब आगे का थर्ड पॉइंट क्या है हमारा पेनिनसुला। ठीक है, पेनिनसुला को भी मैंने आप लोगों को उसी लेक्चर में बताया हुआ था, पूरे डायग्राम को हमने समझा हुआ था। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जरूर जरूर से देखना ताकि आप लोगों को पूरे मैप की हेल्प से अच्छी तरह से समझ आए। ओके, चलो एक बार शॉर्ट में फिर से देख लेते हैं। ओके, सो ऊपर का जो ये हिस्सा है ये कहाँ आ जाता है, ये हिमालयाज में आ जाता है। ठीक है, सो ये मैंने आप लोगों को पहले भी बताया हुआ है। उसके नीचे, उसके नीचे हिमालयाज के जस्ट नीचे का जो पार्ट होता है वो क्या होता है, वो होता है नॉर्थ इंडियन प्लेन्स। ठीक है, सो ये क्या हो जाएगा, ये प्लेन जो पार्ट है ये पूरा, ये क्या हो जाएगा, ये हमारा नॉर्थ इंडियन प्लेन के अंडर आ जाएगा। ठीक है, उसके नीचे का जो पार्ट है, ठीक है, नॉर्थ इंडियन प्लेन के नीचे का जो पार्ट है वो कहाँ पे आ जाता है, वो हो जाता है हमारा पेनिनसुला। ठीक है, सो ये जो पूरा जो पार्ट है, ये जो ट्रायंगुलर पार्ट है आप लोगों को दिख रहा है, किसके नीचे, नॉर्थ इंडियन प्लेन के नीचे जो ये पूरा ट्रायंगुलर पार्ट है वो क्या है, वो है पेनिनसुला। ठीक है, सो पेनिनसुला को भी आपको ध्यान में रखना है कि ये कहां पर आता है, किसके बाद आता है। ठीक है, हिमालयाज, उसके बाद नॉर्थ इंडियन प्लेन, उसके बाद क्या आ जाता है, पेनिनसुला आ जाता है। ठीक है, उसके आसपास कौन सी चीजें हैं वो भी आप लोगों को धीरे धीरे पता चलेगा। ओके, चलो सो आगे बढ़ जाते हैं पेनिनसुला पे। ये यहाँ पे आप लोगों के लिए शॉर्ट नोट्स जो मैंने बनाए हुए थे, I hope so सभी ने लिख लिया होगा और अच्छी तरह से पढ़ा होगा। ओके, चलो सो स्टार्ट करते हैं पेनिनसुला। सो पेनिनसुला क्या है? Area lying to the south of North Indian plain. ठीक है, south of North Indian plain, जैसे आप लोगों को डायग्राम में भी समझ में आ रहा होगा, ये क्या है, south of North Indian plain. ठीक है, ये पूरे इसके डायग्राम की हेल्प से आप लोगों को इजीली समझ में आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्या बताया हुआ है हमें, south of North Indian plain and, and tapering to the, tapering towards the Indian Ocean, ठीक है, tapering toward the Indian Ocean. इसका मतलब क्या हो जाता है, वो क्या करता है, पॉइंट करता है, points towards the Indian Ocean, मतलब वो जो हमारा इंडियन ओशन है, जैसे कि यहाँ पर अभी हम डायग्राम की हेल्प से देखेंगे, तो ये जो हमारा आसपास, जैसे कि आप लोगों को पता है, यहाँ से जो पूरा पार्ट होता है वो क्या है, इंडियन ओशन, ये पूरा क्या है, ओशन है, ठीक है। सो वो क्या करता है, पॉइंट करता है ओशन को, ठीक है, इंडियन ओशन को पॉइंट करता है। इस चीज को आपको याद रखना है, ओके। सो ये आपका फर्स्ट पॉइंट बन जाता है अगर आपने इस चीज को लर्न कर लिया तो, tapering towards the Indian Ocean, ठीक है, इस चीज को ध्यान में रख लो, ओके। चलो आगे देख लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या बताया हुआ है हमें, और उसे को ही हम क्या कहते हैं, पेनिनसुला कहते हैं, ठीक है। जो पॉइंट करता है किसे, इंडियन ओशन को, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग कहते हैं peninsula, okay. So next topic, next point is it consist of many many plateaus, ठीक है, it consist of many <coughs> क्या हंसते, क्या मुझे हंसी आ गई आपको देख के। बोली थी ना मेरी तरफ मत देख के हंसना, उधर से ही पढ़ाओ। Okay, so second point is it consist of many plateaus and hill ranges, ठीक है। सो, ये क्या करता है, ये कंसिस्ट करता है बहुत सारे प्लेट्यूल्स को, मतलब कि इसके आसपास क्या होते हैं, जो बहुत बड़े-बड़े जो माउंटेन चट्टाने वाली जो, अ, जगह होती है वो होता है, ठीक है। पेनिनसुला के आसपास का जो एरिया होता है बहुत बड़े-बड़े बड़े चट्टान होते हैं, एकदम हिली रीजन होता है, ठीक है। सो ये चीज तो आप लोगों को हिली रेंजेस आराम से इजीली सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है। सो जैसे यहाँ, यहाँ का जैसे हम डायग्राम की हेल्प से देखेंगे, ठीक है।
सो यहाँ पर जो ये जो पार्ट दिख रहा है, ये जो पूरा एरिया दिख रहा है आप लोगों को, ये क्या है, यहाँ पर पूरा हिली रीजन्स है, ठीक है, ठीक है। सो ये चीज को आपको ध्यान में रखना है कि ये क्या करता है, कंसिस्ट करता है many of plateaus and hill ranges, ठीक है। ओके, सो उसके आगे का पॉइंट क्या है, सो अरावली एरिया है, ठीक है, अरावली के आसपास का जो पार्ट है, जैसे कि यहाँ पर मैं आप लोगों को बताती हूँ अरावली के आसपास का पार्ट कौन सा होता है। यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा ये जो पार्ट है, ठीक है, ये जो पार्ट है, कलर चेंज कर लेते हैं, यहाँ पर कलर दूसरा ले लेते हैं एंड समझते हैं, ठीक है। सो ये जो अरावली का पार्ट है, ठीक है, सो जो अरावली के आसपास का जो एरिया होता है, ठीक है, अरावली के आसपास का जो एरिया है ये, उसके आसपास बहुत सारे अलग-अलग प्लेट्यूल्स होते हैं और उन प्लेट्यूल्स के नेम हमें लर्न होने चाहिए, because इस चैप्टर में, इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर आप लोगों को बहुत सारे नेम को लर्न करना पड़ेगा, बाय हार्ट करना पड़ेगा, because अगर आपने नाम को लर्न नहीं किया, नाम को याद नहीं किया, तो मैं आप लोगों को आ, इसके शॉर्ट फॉर्म भी देने वाली हूँ। सो अगर आप लोगों ने नाम को याद नहीं किया ना तो आप आंसर नहीं लिख पाएंगे, ठीक है। सो नाम को आपको लर्न करना पड़ेगा, इसीलिए इस चीज को ध्यान में रखो, ओके। सो हाँ, तो अरावली के जो अरावली का जो पार्ट है, ठीक है, नॉर्थ एरिया अरावली जो है वो अरावली जो अरावली के जो आसपास का एरिया है और उस जगह पर जो अलग-अलग जो माउंटेन्स है वो क्या है, वो ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन है। क्या है वो? ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन है। आ, ये, आ, हमने आ, किसके में देखा हुआ था? हिमालयाज में देखा हुआ था, है कि नहीं? हिमालयाज में हमने क्या देखा हुआ था कि हिमालयाज क्या है, यंग फोल्ड माउंटेन है। हिमालयाज यंग फोल्ड माउंटेन क्यों है, क्यों है, इस चीज का रीजन आप बताएंगे। अगर आप लोगों ने लेक्चर नंबर वन देखा होगा तो आप लोगों को बहुत इजीली लर्न होगा कि हिमालयाज यंग फोल्ड माउंटेन क्यों है। और जो अरावलीज के आसपास का जो एरिया है, अरावलीज के आसपास का जो एरिया है वो क्या है, वो है ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन। इस लाइन को ध्यान में रख लो, थर्ड पॉइंट है ये आपका, ओके। सो इस जब भी आप इसका आंसर लिखेंगे, पेनिनसुला ये टॉपिक के बारे में आप लिखेंगे, सो आप लोग इजीली थर्ड पॉइंट इस तरह से बना सकते हैं, ओके। चलो आगे का देख लेते हैं। It include it include a series of plateaus bordering bordering the, जैसे ये ये जो आसपास का एरिया, जैसे यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ डायग्राम की हेल्प से, ये जो आप आपको ये जो आसपास का जो एरिया दिख रहा है, ठीक है, ये जो एरिया है यहाँ से यहाँ तक का, यहाँ से यहाँ तक का, ये जो पार्ट है ये सब किससे बना हुआ है, विंध्यास है और क्या है, सतपुड़ा है, ठीक है, सतपुड़ा है, ओके। सो यहाँ पर आप लोगों को ये आपका ये आपको लर्न करना पड़ेगा कि ये ये जो आसपास का जो एरिया है, किसके आसपास का एरिया है, ये इंक्लूड करता है बहुत सारे अलग-अलग प्लेट्यूल्स को, मतलब कौन-कौन से प्लेट्यूल्स को, विंध्यास और सतपुड़ा, इन दोनों प्लेट्यूज को ये क्या करता है, बॉर्डरिंग करता है, वो उस, आ, उस एरिया को बॉर्डरिंग करता है, ठीक है। मैंने आप लोगों को डायग्राम में बताया हुआ है, मीन्स कि आप लोग को मैप पे बता दिया है, ठीक है। सो उस चीज को आप याद रखेंगे कि कहाँ पर होता है विंध्यास और सतपुड़ा, कहाँ पर होता है, यहाँ पर होता है विंध्यास एंड सतपुड़ा, ठीक है। और वो क्या करता है, इसे बॉर्डर करता है। किसे बॉर्डर करता है, इंडियन प्लेट्यूज, ये क्या बोलते, पेनिनसुला को, ठीक है। सो, इस तरह से आपको लर्न लर्न करना है। यहाँ पर क्या है, विंध्यास है, और यहाँ पर क्या है, सतपुड़ा है। ओके, सो आगे बढ़ जाते हैं। ओके, सो इतना आप लोगों को लर्न करना है। साथ ही साथ जो अरावली के जो आसपास का एरिया है वहां पर क्या होता है, वहां पर होते हैं फुट हिल्स। फुट हिल्स मतलब जो छोटी छोटी पहाड़ियां होती है उसे हम लोग फुट हिल्स कहते हैं, ठीक है। बहुत लंबी, बहुत बड़ी नहीं, बहुत छोटी छोटी, ठीक है। सो, उसे हम क्या कहेंगे, फुट हिल्स होते हैं। और ऐसे कुछ फुट हिल्स के नेम आपको लर्न करना पड़ेगा, बाय हार्ट हो जाएगा। अभी आप मेरे साथ में बोलेंगे तो बहुत ईजी है और इसे हम लोग एक शॉर्ट फॉर्म में, एक शॉर्ट तरीके से भी सीखेंगे, ठीक है। सो, यहाँ पर क्या बताया हुआ है, कौन कौन सी जगह है, जैसे हम लोग अभी डायग्राम की हेल्प से देखते हैं कि कहाँ पर है ये। ये जो यहाँ पर मैंने क्या बताया आप लोगों को, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है अरावली, ठीक है। सो जो अरावली के आसपास का एरिया है, मतलब यहाँ पर, ठीक है, यहाँ का एरिया मेवाड़ हो गया, ठीक है, मालवा हो गया, ठीक है, बुंदेलखंड, ठीक है। सो इस तरह से जो ये ये जो आसपास का पूरा एरिया है वो किससे घिरा हुआ है, इस अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट प्लेट्यूल्स के से घिरा हुआ है, ठीक है। सो उनमें से कुछ चार या पांच प्लेट्यूल्स के नेम अगर आपने बाय हार्ट कर लिया तो आप लोगों को जब भी प्लेट्यूल्स आ गए, अगर पेनिनसुला के बारे में आ गया, पेनिनसुला को डिफाइन करने के लिए या फिर उसके बारे में कुछ लिखने के लिए, शॉर्ट नोट प्रिपेयर करने के लिए, तो आप बहुत इजीली उसे लिख सकते हैं। और अगर आपने उन पांचों पॉइंट्स को, मतलब अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट प्लेट्यूल्स के नेम अगर आप लोगों ने लिखे तो वो आप लोगों के लिए मार्क्स गेन करने में बहुत ज्यादा ईजी हो जाएगा, ठीक है। चलो, सो यहाँ पर हम देख लेते हैं कौन कौन से प्लेट्यूज प्रेजेंट होते हैं, किसके आसपास, अरावलीज के आसपास। और कैसे प्लेट्यूज है वो सारे, वो फुट हिल्स है, ठीक है, अलग अलग फुट हिल्स है, ठीक है, मतलब कि छोटे छोटे पहाड़ियां। ओके, कौन सा है, मेवाड़ है। कौन सा है, मेवाड़। मेवाड़ कहाँ पर है, अरावली के पास का, ठीक है, अरावली के पास का एरिया जो है वो क्या है, मेवाड़ प्लेट्यूल्स है, ठीक है। उसके बाद sorry Malwa and then Mewar है, ठीक है। सो जो अरावली के जस्ट बाजू वाला है वो क्या है, मेवाड़ है। उसके बाद क्या है, मालवा है। उसके बाद है बुंदेलखंड, फिर हाँ बागेलखंड एंड then Bundelkhand, उसके बाद छोटा नागपुर प्लेट्यूल। ये सारे प्लेट्यूल्स क्या है, कहाँ पर है ये सारे प्लेट्यूल्स, यहाँ पर डायग्राम की हेल्प से हम समझते हैं। यहाँ पर क्या है, अरावली है। अरावली के जस्ट नीचे क्या है, क्या है वहां पर? मेवाड़ है, ठीक है, क्या है? मेवाड़ है। उसके पास, उसके बाजू में क्या है? मालवा है। उसके बाद क्या है? बुंदेलखंड है, ठीक है। उसके बाद क्या है? बागेलखंड है। उसके बाद क्या है? छोटा नागपुर प्लेट्यूल है, ठीक है। सो इस तरह से ये जो पूरा बॉर्डर है ये इस तरह से इन डिफरेंट डिफरेंट प्लेट्यूल्स में घिरा हुआ है, ठीक है। सो इस चीज को, इन पांचों को आपको लर्न करना है, ठीक है। अब इस पांचों को हम लर्न कैसे करेंगे, इजीली समझे कैसे लर्न करना है। यहाँ पर क्या बोला हुआ है? माँ में, ठीक है। सो मामा, मामा ले सकते या फिर मामे ले सकते, ठीक है। सो मामे का जो बाबू है, क्या है? बाबू। ओके, सो इसे कलर थोड़ा सा चेंज कर लेती हूँ। हाँ, माँ में, मामे का बाबू, क्या बाबू? बाबू मतलब बागेलखंड और बुंदेलखंड। वो कहाँ पर रहता है? मामे का बाबू कहाँ पर रहता है? छोटा नागपुर प्लेट्यूल में रहता है, ठीक है। सो इस तरह से आप इसे लर्न कर सकते हैं, बहुत इजीली लर्न हो जाएगा। कहाँ पर रहता है? मामे। मामे मतलब माँ, माँ मतलब मेवाड़, ठीक है। उसके बाद सॉरी, माँ मतलब मालवा, मे मतलब मेवाड़, उसके बाद बुंदेलखंड, बाग सॉरी बागेलखंड, बुंदेलखंड एंड छोटा नागपुर। ये क्या है? ये पांचों इसका शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। सो आप मामे का बाबू ऐसे करके याद कर सकते हैं। वो कहाँ पर रहता है? छोटा नागपुर में रहता है, ठीक है। सो इस तरह से इसे लर्न कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट नेम है। इस पॉइंट को जब भी आप डिफाइन करेंगे, इसका शॉर्ट नोट लिखेंगे, तो आप इसे इजीली, अगर आप लोग को ये बाय हार्ट होगा तो आप बहुत अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं, ठीक है। सो ये आपका अगेन एक और पॉइंट कंप्लीट होता है, ओके। उसी के साथ साथ, उसी के साथ साथ कुछ और प्लेट्यूल्स है, ठीक है। उसके साथ साथ कुछ और प्लेट्यूल्स है। कहां पर है ये प्लेट्यूल्स? अगेन यहाँ पर हम डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। यहाँ पर आ जाता है हमारा महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र आ जाता है। उसके आगे क्या आ जाएगा? आंध्रा आ जाएगा, तेलंगाना आ जाएगा, और उसके बाद क्या आ जाता है? एक और नेम है यहाँ पर हमारे पास, क्या है? क्या है? कर्नाटका, ठीक है। कौन कौन से? महाराष्ट्र, उसके बाद आंध्रा, तेलंगाना और कर्नाटका यहाँ पर आ जाते हैं हमारे डायग्राम में, ठीक है। सो यहाँ पर आप लोगों को महाराष्ट्र, उसके बाद आंध्रा, फिर तेलंगाना और उसके नीचे क्या आ जाएगा आपका कर्नाटका। सो ये सारे अगेन ये क्या है, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेट्यूज है और इसे आप इजीली लर्न कर सकते हैं, ठीक है। महाराष्ट्र में आप रहते हैं तो उसे आपको इजीली लर्न हो जाएगा, ठीक है। और साउथ का पार्ट, ठीक है, साउथ में हम लोग को आ, हम डिफाइन ही नहीं कर पाते कि कौन कर्नाटका का है, कौन तेलंगाना का है, कौन कहाँ का है, ये हमें डिफाइन नहीं कर पाते। तो आप याद रख लो कि साउथ में कौन कौन से कास्ट के लोग होते हैं, कौन कौन से होते हैं, आंध्रा के होते हैं, ठीक है, आंध्र प्रदेश, ये सारे स्टेट्स के नेम है, तो ये इजीली आपको लर्न हो जाएगा, ठीक है। आंध्र प्रदेश के लोग, तेलंगाना के लोग होते हैं, ठीक है, कर्नाटका के होते हैं। सो ये साउथ के तीनों नेम को आपको लर्न कर लेना है, साथ ही साथ महाराष्ट्र को लर्न कर लेना है। तो ये चार अलग से प्लेट्यूल्स है, इन चारों प्लेट्यूल्स को भी आप अच्छी तरह से लिख सकते हो, ओके। चलो I hope so इतना आप लोगों को इजीली क्लियरली समझ में आ गया होगा।
ओके, चलो, सो यहाँ पर आप लोगों का ये पॉइंट अच्छी तरह से क्लियर हो जाता है। I hope so ये बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर चाहिए तो आप फटाफट से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्योंकि फिर बाद में आप लोगों को पॉइंट लिखते टाइम बहुत इजीली लर्न हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, वहां पर हमारा कंप्लीट हो गया। अब उसके आगे क्या आ जाता है हमारा the coastal plains. The coastal plains वो कहां पर होते हैं, देखिए डायग्राम में। चलो थोड़ा सा पहले क्या करते हैं, इसे क्लीन कर लेते हैं, because बहुत ज्यादा ही इसमें भर गया है, क्योंकि हमने क्या पढ़ा अभी अभी पेनिनसुला के बारे में पढ़ा, और मामा का छोटा बाबू किधर पे रहता है, मामा का बाबू छोटे नागपुर में रहता है। इस चीज को हमने यहाँ पर डिफाइन कर लिया। ओके चलो सो आगे देख लेते हैं, यहाँ पर हमारा क्या बन जाता है, या ये जो पूरा एरिया था वो कौन सा था, वो था हमारा पेनिनसुला का। अब पेनिनसुला के बाजू का, उसके आजू बाजू का, ठीक है, उसके दोनों हाथ, ये क्या है हमारा पेनिनसुला है। क्या है ये हमारा पेनिनसुला है। पेनिनसुला के इधर का पार्ट और इधर का पार्ट, ठीक है। सो ये जो दोनों पार्ट है, इस साइड का और इस साइड का, ये दोनों पार्ट क्या है, ये है हमारा the coastal plains, ठीक है। और कोस्टल प्लेन, कोस्टल प्लेन का मतलब क्या होता है, कोस्टल प्लेन का मतलब होता है तटीय क्षेत्र, ठीक है, तटीय क्षेत्र। अब तटीय क्षेत्र का मतलब क्या होता है, मतलब कि समुद्र के किनारे वाला जो जगह होता है, ठीक है, समुद्र के किनारे के आसपास का जो जगह होता है उसे हम क्या बोलते हैं, कोस्टल प्लेन्स बोलते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर क्या है, कोस्टल प्लेन्स है। और इंडिया में, इंडिया ब्लेस्ड है किससे, बहुत ही लार्जेस्ट कोस्टल प्लेन से, मतलब कि इंडिया के पास एक largest, one of the largest coastal plain है, जो कि स्टार्ट होता है यहां से, कहां से बच्चों, यहां से वो स्टार्ट होता है। कलर लेते हैं थोड़ा सा डिफरेंट। सो, कहां पे होता है वो, यहां से स्टार्ट होता है, यहां से स्टार्ट रहता है, यहां से आ जाता है इस तरह से। ये पूरा क्या है, ये पूरा जो एरिया है ये हमारा किसमें आ जाता है, तटीय क्षेत्र, मतलब कि समुद्र का किनारा है, ठीक है। ये क्या है, समुद्र का किनारा, और इसकी वजह से ये जो पूरा पार्ट है ये क्या है हमारा कोस्टल प्लेन है। और इंडिया में कितना बड़ा कोस्टल प्लेन है, 7500 किलोमीटर, इतना लंबा कोस्टल प्लेन है कहां पर, इंडिया के पास, ठीक है। सो इंडिया ब्लेस्ड है किससे, लंबे लार्ज कोस्टल प्लेन की वजह से, ठीक है। सो इंडिया में कितना लंबा कोस्टल प्लेन है, 7500 किलोमीटर, इतना लंबा कोस्टल प्लेन है, ठीक है। सो यहां पर आप लोग इजीली समझ सकते हैं कहां से कहां तक, यहां से यहां से, ठीक है। I hope so इतना क्लियर हो गया होगा। ये नंबर आपको लर्न कर लेना है, because अगर आपको नंबर लर्न रहेगा तो आप इससे एक पॉइंट और क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। चलो सो इतना क्लियर हो गया होगा। ओके, आगे बढ़ जाते हैं।
ठीक है, यहाँ पर क्या बताया हुआ है, इंडिया ब्लेस्ड है किससे, long long coastal line consist of approximately 7500 kilometre, इतना लंबा कोस्टल प्लेन है किसके पास, इंडिया के पास। ठीक है, उसके बाद आगे it lies to the western and eastern part of the peninsula. ठीक है, जैसे कि मैंने आप लोग को स्टार्टिंग में ही बताया, क्या बताया स्टार्टिंग में, क्या बताया कि यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर क्या है हमारा पेनिनसुला है। ओके, सो पेनिनसुला के आजू और बाजू इन दोनों का जो एरिया है वो क्या है, वो है हमारा कोस्टल प्लेन। क्या है वो हमारा कोस्टल प्लेन। ओके, सो जो ये कोस्टल प्लेन है, सो ये हो गया हमारा ईस्टर्न पार्ट, ये हो गया हमारा वेस्टर्न पार्ट। ठीक है, सो ईस्टर्न से लेके, सॉरी वेस्टर्न से लेके ईस्टर्न तक का ये जो दोनों पार्ट है, ये दोनों पार्ट क्या है, कोस्टल प्लेन्स है। ठीक है, कोस्टल प्लेन्स है। ठीक है, eastern and sorry western and eastern, ये दोनों पार्ट क्या हो जाता है, ये कोस्टल प्लेन है। ओके, इस चीज को आपको ध्यान में रखना है, याद रखना है। अगर याद नहीं रखोगे तो फिर मार्क्स नहीं मिलेंगे। ओके, सो इसीलिए इस चीज को याद रखना है। ओके, आगे बढ़ जाए, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़े। West and east coastal line show remarkable differences, dissimilarities. ठीक है, उन दोनों के बीच में, मतलब कि वेस्टर्न हो या ईस्टर्न हो, ये दोनों जो पार्ट है, ठीक है, ईस्टर्न एंड वेस्टर्न, ये दोनों पार्ट जो है, ये दोनों पार्ट में जमीन आसमान का फर्क दिखाई देता है। जमीन आसमान का क्या दिखाई देता है, फर्क दिखाई देता है। मतलब कि रिमार्केबल डिफरेंसेस, डिसिमिलैरिटीज, डिसिमिलैरिटीज मतलब भी डिफरेंसेस, मतलब कि अलग अलग फर्क दिखाई देता है। ठीक है, बहुत ज्यादा फर्क दिखाई देता है किसमें, ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट, ये दोनों में बहुत बड़ा फर्क दिखाई देता है। उन सारे फर्क को हम यहाँ पर समझेंगे। ओके, चलो फटाफट से यहाँ पर फोकस के साथ यहाँ पर देखना है। लेक्चर लॉन्ग हो रहा है I know, but फिर भी हमें पॉइंट टू पॉइंट सारे शब्दों को समझना है, उसके मीनिंग को समझना है। ओके, चलो अभी ध्यान दो यहाँ पर, जल्दी जल्दी से एकदम फोकस के साथ यहाँ पर देखना है। ये क्या हो गया हमारा वेस्टर्न कोस्ट, ठीक है, और ये क्या है हमारा ईस्टर्न कोस्ट। क्या है, western coast, eastern coast, western coast, eastern coast. Western coast में क्या होता है, वेस्टर्न कोस्ट का जो एरिया है वो किससे घिरा हुआ है, अरेबियन सी से। किससे है, अरेबियन सी से। ठीक है, याद रखते, याद रखोगे, western coast Arabian sea, eastern coast Bengal. ठीक है, बंगाल की जो खाड़ी है उससे घिरा हुआ है, याद रख लेना। ठीक है, वेस्टर्न कोस्ट, वेस्टर्न कोस्ट किससे घिरा हुआ है, किससे घिरा हुआ है?
अरेबियन सी। जोर से बोलो, जोर से बोलो, मुझे मेरे कानों तक आवाज आना चाहिए, उतना जोर से बोलना है आपको, ठीक है। किससे घिरा हुआ है? अरेबियन सी से घिरा हुआ है। ईस्टर्न कोस्ट बंगाल की खाड़ी से घिरा हुआ है, बंगाल से, ठीक है, Bay of Bengal. Okay, next, next क्या है हमारा? नेक्स्ट पॉइंट है हमारा वेस्टर्न कोस्ट में सेकंड पॉइंट आप लोगों को दिया हुआ है, वो क्या है? नैरो है, ठीक है। अब नैरो है और स्लेप्ट स्लोप है, ठीक है। नैरो का मतलब क्या होता है? एकदम स्ट्रेट, ठीक है। क्या होता है? एकदम स्ट्रेट। अब आप लोगों ने कुछ पहाड़ियां ऐसी देखी होगी, मतलब कि जो वेस्टर्न कोस्ट का जो पहाड़िया, वेस्टर्न कोस्ट का जो एरिया है, जैसे यहाँ पर अभी हम देख लेंगे डायग्राम की हेल्प से, जो हम देखेंगे वो क्या है, यहाँ पर क्या बताया हुआ है, वेस्टर्न कोस्ट का जो एरिया है, ठीक है। वेस्टर्न कोस्ट जो है ये क्या है, आप लोगों को दिख रहा है पूरा एकदम क्या है, स्ट्रेट है। चलो थोड़ा सा और इसमें से मिटा लेते हैं कुछ लाइनों को, जिसकी वजह से आप लोगों को इजीली कुछ चीजें समझ में आ जाए, ठीक है बच्चों। ध्यान दो बस, यहाँ पर अगर आपने ध्यान दिया तो आपको इजीली सारी चीजें समझ में आएगी, अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो कुछ भी समझना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। ओके, चलो आगे देखो, यहाँ पर देखो, फोकस here. Okay, सो यहाँ पर आप लोगों को क्या बोला हुआ है, ये क्या है हमारा वेस्टर्न पार्ट, ये है हमारा ईस्टर्न पार्ट, ठीक है। अब यहाँ पर हमें क्या बोला हुआ था कि जो वेस्टर्न पार्ट है वो क्या है, नैरो है, मीन्स वो पूरी तरह से खड़ा है। आप लोगों ने कुछ पहाड़ियां देखी होगी, ऐसी पहाड़ियां आप लोग ने आसपास या फिर कहीं ना कहीं तो देखी होगी जो एकदम स्ट्रेट हो, खड़ी हो, ठीक है। अगर आप वहां पर उस पर खड़े होंगे चढ़ नहीं पाएंगे, ऐसी पहाड़ियों पे नहीं चढ़ पाते, ठीक है, बहुत ज्यादा मुश्किल होता है, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है, ठीक है। सो जो वेस्टर्न कोस्ट का जो एरिया है वो क्या है, नैरो है, ठीक है, स्लेप्ट स्लोप है, मतलब एकदम ढलान वाली है, एकदम सीधा वाला, ठीक है। और जो ईस्टर्न कोस्ट का एरिया है वो क्या है, वाइड है। क्या है वो, वाइड है, जैसे उबड़ खाबड़, ऐसे अटका हुआ, नीचे ऊपर ऐसे कर करके है। तो ये क्या है, ये कैसी होती है, आ, बोलते हैं ना थोड़ा सा थोड़ा सा चढ़ा, फिर थोड़ा सा ऐसा रुक गया, फिर ऐसे इजी ऐसे होता है ना, जैसे हम नॉर्मल पहाड़ियों पे चढ़ते हैं, आप ट्रैकिंग के लिए जाते होंगे तो आप नॉर्मल पहाड़ियों पे जाते होंगे और उन पहाड़ियों पर क्या होता है, थोड़ा सा खड़ा खड़ा होता है पहाड़ी, उसके बाद फिर थोड़ा सा ऐसे नीचे चलने के लिए होता है, थोड़ा सा ऊपर फिर नीचे, इस तरह का जो होता है वो होता है किस तरफ, ईस्टर्न तरफ, ठीक है। ईस्टर्न साइड में इस तरह का होता है, वाइड होता है, याद रख लेना, ठीक है। इस तरफ नैरो, इस तरफ वाइड, ओके। और ये साथ ही साथ क्या होता है, जेंटल स्लोप होता है, ठीक है। कैसा कैसा होता है यहाँ पर, जेंटल स्लोप होता है, ठीक है। यहाँ पर कैसा स्लोप होता है, स्लेप्ट स्लोप होता है, ऐसे वाला, ठीक है, एकदम खड़ा खड़ा जो रहता है, सीधे ऐसे गिरा देगा आपको, ओके। और जो यहाँ पर कैसा होता है, ओके, एकदम मस्त ऐसा चिल मार के एक्शन के साथ याद रख लो। ओके, चलो आगे बढ़ जाए। हो गया हमारा तीन पॉइंट कंप्लीट हो गया, तीन पॉइंट कवर हो गया। यहाँ पर इस तरह से आपको पॉइंट बनाना है। मैंने आप लोगों को शॉर्ट फॉर्म लिख के दिया है, डिफरेंस बिटवीन के जैसा लिख के दिया हुआ है। अगर आप लोग को डिफरेंस बिटवीन आ गया तो बहुत इजीली लिख सकते हो, बट सेंटेंस बना के लिखना, मेरे तरह शॉर्ट में मत लिखना। मुझे आप लोगों को समझाना है इसलिए मैंने यहाँ पर शॉर्ट में लिखा हुआ है, ठीक है। पूरा लाइन बाय लाइन आपको लिखना पड़ेगा। अगर आप लाइन बाय लाइन नहीं लिखेंगे तो फिर आपके मार्क्स बहुत अच्छी तरह से कट जाएंगे, भले आपको कितना भी आता हो, ठीक है। सो इसीलिए अच्छी तरह से लाइन बाय लाइन सेंटेंस अच्छी तरह से बना के लिखो। ओके, चलो आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पर क्या दिया हुआ है, स्पर होता है, वो कैसा होता है, जो वेस्टर्न, वेस्टर्न जो कोस्ट होता है, ठीक है, वेस्टर्न कोस्ट का जो एरिया होता है वो क्या होता है, स्पर होता है। और यहाँ पर क्या होता है, ईस्टर्न कोस्ट में क्या होता है, डेल्टा होता है। क्या होता है, डेल्टा होता है। ओके, कैसे होता है चलो देख लेते हैं। यस, चलो डायग्राम की हेल्प से देखेंगे। डायग्राम थोड़ा सा दूर पर जाता है ना, है ना। चलो यहाँ पर देख लेते हैं। सो डेल्टा का मतलब तो आप लोग को इजीली पता है। सो ईस्ट का जो एरिया होता है, ठीक है, ईस्टर्न पार्ट जो है वहां पर क्या बनता है, डेल्टा बनता है। डेल्टा कैसे बनता है, डेल्टा का मतलब क्या होता है, एक में से जो बहुत सारी अलग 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 ऐसे किनारे किनारे निकल निकलती है, पानी अलग अलग तरह से बहता रहता है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, डेल्टा बोलते हैं, ठीक है। स्पर मतलब एकदम सीधे चले जाता है, ठीक है, एकदम सीधे चले जाता है एक जगह से दूसरे जगह पे, ठीक है। सो उसे हम लोग स्पर बोल देते हैं। वहां पर कुछ ऐसा मतलब नहीं होता कि ना वो अटकेगा, रुकेगा या टूटेगा, इस तरह का उसमें कुछ नहीं होता। जैसे अगर हम लोग एग्जाम्पल ले लें, अगर आप लोगों ने बीच पे गए हो, अगर आप बीच पे गए हो तो बीच पे आप लोग देखोगे ना, तो अगर आपने सैंड लिया, ठीक है, जो बालू होता है वहां पर रेती जो होता है, उसे आपने ऐसे गिराओगे ना, इससे गिराओगे तो वो कैसा बन जाता है, इस तरह का ट्रायंगल बन जाता है। जैसे यहाँ पर देख लेते यहाँ पर देख लेते हैं, इस तरह से बन जाता है कि नहीं। ये आपका लैंड हो गया, ये आपका सैंड हो गया, <laughs> ठीक है। सो ये जो आपका जो लैंड है उस पर अगर आपने इस तरह से सैंड को गिराया तो वो किस तरह से बन जाएगा, इस तरह से बन जाएगा, ठीक है, इस शेप का बन जाएगा। ओके, सो इसे ही हम क्या बोलते हैं, स्पोर होता है, ठीक है, मतलब वो डायरेक्टली नीचे सर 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 चले जाता है। ओके, सो उसी तरह से जो स्पर होता है वो डायरेक्टली इस तरह से सर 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 चले जाता है। डेल्टा तोड़ तोड़ के, मरोड़ मरोड़ के, इधर से उधर से उधर से उधर से इस तरह से जाता है, याद रख लेना है, ठीक है। डेल्टा यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से, ठीक है, इस तरह से आपको लर्न कर लेना है। ओके, चलो I hope so इतना बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़े, लास्ट हमें क्या बोला हुआ है, इस्टूरिस, ठीक है, इस्टूरिस। इस्टूरिस मतलब क्या हो जाता है, इस्टूरिस का मतलब हो जाता है, मतलब वेस्टर्न कोस्ट में इस्टूरिस बनते हैं। मतलब क्या, क्या होता है इसका मतलब, जो रिवर होता है, ठीक है, रिवर का जो वाटर होता है वो रिवर वाटर कैसे जाता है, कहाँ पर, उसका जो बहाव होता है, ठीक है, रिवर वाटर का जो बहाव होता है वो कैसे बहकर जाता है, वो ओशन का जो सी का वाटर होता है, ओशनिक वाटर होता है, उसमें जाकर वो क्या करता है, मिल जाता है, ठीक है।
रिवर वाटर किसमें जाकर मिल जाता है? ओशनिक वाटर में जाकर मिल जाता है और उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं? इस्टूरीज बोलते हैं, ठीक है। सो वेस्टर्न कोस्ट में क्या होता है? वेस्टर्न कोस्ट में इस्टूरीज होता है, ठीक है। किस तरह से होता है? वो रिवर वाटर कहाँ पे जाता है? ओशनिक वाटर में जाकर मिल जाता है, ठीक है। अब ईस्टर्न कोस्ट में ऐसा होता है क्या? नहीं होता है। क्या है इसमें? डिसिमिलैरिटी है, ठीक है। सो डिफरेंसेस आएंगे। सो यहाँ पर जिस तरह से होता है उस तरह से वहां पर तो ऑफकोर्स नहीं होने वाला है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है? यहाँ पर होता है लगून। लगून का मतलब क्या होता है? इस तरफ का जो एरिया होता है, मतलब जो ईस्टर्न कोस्ट का जो एरिया होता है, यहाँ पर जो ओशनिक वाटर है, ठीक है, यहाँ पर जो ओशनिक वाटर है, जैसे अगर हम लोग यहाँ पर मैप की हेल्प से समझेंगे, मैप की हेल्प से इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये हमारा ईस्टर्न कोस्ट है, ओके। ईस्टर्न कोस्ट में यहाँ पर जो ये पूरा एरिया है किससे घिरा हुआ है? ओशन है, है कि नहीं? हमें तो इजीली पता है कि यहाँ पर क्या है, ओशन है, ओके। सो जो ये ओशनिक वाटर है वो क्या करेगा, यहाँ पर से धक्का मारते मारते धक्का मारते मारते क्या करेगा, जो छोटे छोटे रिवर्स होते हैं अलग अलग, सपोज यहाँ पर क्या है, एक रिवर है, ठीक है, सपोज यहाँ पर क्या है, एक रिवर है, और जो ये रिवर में है, रिवर में क्या करेगा, जो ओशनिक वाटर है वो उसे धक्का मारते मारते, मतलब उसका जो बहाव होता है वो किस में चले जाता है, रिवर के अंदर चले जाता है, ठीक है। समझ गया? इजीली समझ जाओ। क्या समझना है, ओशनिक वाटर धक्का मार के कहाँ पर चले जाता है, रिवर वाटर में चले जाता है, उसे ही हम क्या बोलते हैं, लगून बोलते हैं, ठीक है। किसे लगून बोलते हैं? ओशनिक वाटर रिवर वाटर में धक्का मार के चले जाता है, ठीक है। वो क्या है, गुंडा है, ठीक है, वो कैसे आता है, धक्का मार के इसके अंदर चले जाता है, सो उसे हम लोग क्या कहेंगे, लगून बोलेंगे। और स्टूरीज किसे कहेंगे, स्टूरीज मतलब जो रिवर का वाटर है वो रिवर वाटर क्या करता है, ओशनिक वाटर में जाकर मिल जाता है, इजीली वो एक दूसरे से मिल जाते हैं, ठीक है, स्टोरीज कहते हैं। ओके ओके, चलो यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो जाता है ये वाला, अगेन ये वाला टॉपिक हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो रहा है, कौन सा, कोस्टल प्लेन्स, ठीक है। सो, आज के लेक्चर में हमने क्या क्या कंप्लीट किया, पेनिनसुलर कंप्लीट किया, उसके साथ साथ हमने कोस्टल प्लेन्स कंप्लीट किया। इसके लास्ट में बस एक पॉइंट बच गया है हमारा, उसे हम लोग कंप्लीट करेंगे in next lecture. I hope so आप सभी ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, नोट्स बना लिए होंगे और बढ़िया तरीके से आप सभी को समझ में भी आ गया होगा। ओके चलो, सो वीडियो को जाने से पहले लाइक जरूर से कर लेना, और अगर आप लोगों ने लेक्चर नंबर वन नहीं देखा है तो जल्दी जल्दी से जाकर लेक्चर नंबर वन भी देख लेना। सारे दोस्तों को शेयर जरूर से करना, बिकॉज ये डिफिकल्ट चैप्टर है, इसे अच्छी तरह से समझोगे तो ही जाकर आगे का चैप्टर आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा, ठीक है। सो ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, लाइक करो, एंड अगर चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब भी कर दो। चलो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।